तो दोस्तों स्वागता पाइपर हड्रोटों वाल यूटुब चैनल में और आज आपके लिए क्या है वही में रोयल इंफिल्ड की सूपर मेटियोर जो की है 650 CC की अभी तक इसका कोई भी वीडियो मेरे चैनल पर मुणा है था तो आज यह मेरे को मिल गी है तो यह टैस्ट ड दिखाऊं तो यह इसका लो बीम आई बीम रोल की ब्रैंडिंग बीच में आपको देखने को मिलेगी सर्कुलर में मिल जाएगा आपको इसका पूरा का पूरा लाइट नीचे नंबर प्लेट की जगए जो आपको दिख रही है सस्पेंशन की बात करें तो भाई bisa 30 mm की डिस्क वाइबरा के ब्रेक डूवल कैलिपर के डूवल चैनल एबी इसके साथ हमें यह मिलती है 320 की सामने की तरफ इसकी प्रोफाइल जो कि है इसकी डिस्क ब्रेक की वह ठायर की बात करें तो C8 का टायर इसमें में देखने को मिल जाता है ओर टायर सेक्षन की बात क तो यहां मिल जाएगा आपको इसका reflector जोगी side reflector है और बात करें indicator की तो ऐसे ही indicator में नीचे से लेका उपर तक सारी वाइकों में मिल जाते हैं टेल लाइट कुछ इस चरीके की, बात करें साइड से, तो साइड में सबसे पहले आते हैं, नीचे की तरफ, तो नीचे से बात करोगे, यहां दिखेगा आपको इसका साइलेंसर, यह इसका साइलेंसर पूरा क्रोम में यहां से होता हुआ, पूरा पीछे तक जाता है, क्रोम क अंदर फुटपेक की बात करोगे इतना बड़ा फुटपेक जिस पे रोयाजन फिल्ड की ब्रेंडिंग वन डाउन फाइफ अप्ट है स्पीड का वियर बोक्स इसके अंदर मिल जाता इंजन सबसे बड़ी चीज़ चैसुपचास सीसी का है इंजन दो सिलेंडर का है सिंगल नहीं टू सिलेंडर इंजन है यह पावर की बात करें 46 बी एच्पी की पावर और तोर्क की बात करें 52 न्यूटन मीटर का टोर्क इसमें मिल जाता है ग्राउंड कलिरेंस 135 mm की मिलती है साइड स्टेंड इसमें सिरफ देखने को मिलता है मिदल स्टेंड भी दिया है साइड में तो दोनों स्टेंड इसमें दिये साथ के यह आपको दिखेगा उपर यहां को उने में side strength cut of sensor भी इसके अंदर company में दिया है chain system की बात करे open chain system आपको यहां मिलेगी पीछे वाला foot pack कुछ इस तरीके का side से बात करोगे super meteor 650 की branding यह कुछ इसके filters यहां पर लगे हूँ है पाप पलक की जगए कुछ इस तरीकी का और जो दिखाना था यह देखो liquid pulling के साथ हमें मिलता है यह 650 CC का engine जो की रोईलिंफिल्ड की meteor में आता है रोईलिंफिल्ड की branding chrome के अंदर यहां दी है पीछे की तरफ बात करोगे यहां मिलेगा lady side guard पैकी जगे नहीं वो आपको मिलेगा लगी जाएगा पीछे hydraulic suspension coil के साथ आपको मिल जाएगा अब चलते हैं इसके back side में back side में आओगे सबसे पहले यह meteor जैसी इसकी light नीचे no no indicator यहां पर मिल जाएगा इसका number plate पी जागा यहां दिया wire reflector साथ में यह वाड़ा reflector जो की दोनों में side में देखने को मिल जाते हैं उपर बात करोगे rolling field की यहां पर stickering के through branding यह इसका कुछी स्थरी के का पूरा guard मिल जाएगा नीचे की तरफ बात करें पीछे वाड़ा tire c8 का tire zoom का यहीं बात करें तो c8 और tire section की दर है tire section यह छुपा हुआ है tire section की अगर बात करोगे तो पीछे 100 lines का tire आपको देखने को मिल जाएगा यह रहा भाई 300 को तो 150 80 16 4 lines का इसमें आपको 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 देखने की तरफ 300 mm का डिस्क बाई बराकर डूल कैलिपर का ही पीछे आमें ब्रेक सिस्टम दिया है डूल चैनल अबी इसके साथ swing नाम लोक शेप काफी अच्छी मिल जाएगा यह आपको इसमें stability बाई देगी ही जब है यह बाई कैसी grab handle यहाँ पर दिये है नीचे की तरफ बात करेंगे foot pack super meteor 650 की branding और यह इतना बड़ा R की branding प्रेट 600 CC के engine के उपर यह कुछ इस तरीके की यह इसका foot pack, brake pedal और दूसरा silencer मिल दिया है आपको यहाँ पर तो दो engine है तो दो silencer देखने को मिलते हैं यह कुछ इसके आपको यहाँ पर बात करते हैं टंकी की यह है इसकी टंकी इस तरीके प्रेट की स्टिकरिंग यहाँ पर 15 लिटर की capacity रोयल इन फिल्ड की ब्रेंडिंग 3D 3D ब्रेंडिंग क्रोम की यह पूरी प्लेटिंग कुछ इस तरीके का और रोल feature बात करते हैं हैंडल की यह है कुछ इसका single piece का handle bar सबसे पहले आते हैं रोयल इन फिल्ड के क्रिप कि शिलिपर क्लच पास्विच और रुट हाइब लोबिम स्विच इंटिग्रेटिड साइट रन इंडिकर वह रोनका स्विच यहां मिल जाएगा आब बात करोगे शिंगल का यह कि शुवा की सिस्पेंशन दिलते हैं इंटिग्रेटिड की इंजन की स्विच स्टाट फिच यहां मिल जाएगा ब्रेक सिल्वर कलर में यह अजार स्विच आपको यहां पर कंपनी ने दिया है अब बात करते हैं इंस्ट्रूमेंट की सबसे पहले चाबी देख लो इतनी बड़ी वाइक और इतनी छोटी सी चाबी इस पर मिल जाएगी ब्रेंडिंग इसको लगा यहां जैसे यह उन करूँगा इस तरीके का इसका पूरा का पूरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखन को मिल जाएगा यहां देखोगे यहां पहले टाइम और वोलेज यह आपको बताएगा यह सिर्फ टाइम और वलेज बताने के लिए कि कमपणी में अलग से लगाया है यहां पर बात करेंगे दोसों गी स्पीड किलो मेटर पर आवर यहां बात करोगे ट्रिप-एफ तेल क पर मिल जाती है तो यह सारे फीचर समय यहां देखने को मिलते हैं भाई तो यह सारी चीज़े होगी इसके इंस्ट्रूमेंट में ABS की लाइट, न्यूटल, यह सारी चीज़ होगी तो यह थी सूपर मेटियोर 650 एक बर स्टार्ट करके आपको नई समादिक का एक्जोस्ट साउंड तो यह था इसका एक्जोस्ट साउंड जो मैंने अभी आपको सुनाया तो भाई काफी अच्छी और हैवी बेस प्रेडियूज करके देता है यह इंजिन हमें क्योंकि भाई दो सिलेंडर का इंजिन है डोनों काफी अच्छी पावर निकाड़के देते हैं तो यह थी सूपर मेटियो 650 पूरी वीडियो आपने देखी वाई वीडियो पसंदा यह लाइक करो शेयर करो चैनल को सब्सक्राइब करो खरीदना चाहते हो शोरम की डिडियो डिस्क्रिप्शन में है अब जाके खरीदो मिलेंगे नेक्ट वीडियो में थैंक यू